हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रितु और आप सभी का स्वागत है माय रेसिपीज़ की किचन में। आज हम बना रहे हैं बिल्कुल झटपट बनने वाले मार्केट स्टाइल लड्डू और ये हैं हमारे coconut laddu. बिल्कुल मार्केट स्टाइल बने हैं, बहुत टेस्टी बने हैं। तो चलिए बनाने के लिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ मैंने गैस पे चढ़ा दिया है एक हेवी पैन और इसमें डाल देना है घी। यहाँ पे घी हमने इसलिए लिया है क्योंकि हमने जो कोकोनट लिया है डेसिकेटेड है और उसे हमें भूनना बहुत ज़रूरी है ताकि उसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो हम इसमें नारियल का जो बुरादा है वो डाल देंगे। तो यह नारियल का बुरादा मैंने दो कप लिया है, मेजर करके लिया है और इसे हमें भुनना है बिल्कुल लो फ्लेम पर। तो तीन से चार मिनट के लिए इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर हमें आराम से भुनना है। ध्यान देना है कि ये नीचे से बिल्कुल जलना नहीं चाहिए, क्योंकि आप भूनते वक्त में भी अगर हमने इसे थोड़ा देर भी अगर छोड़ देते हैं तो ये नीचे से जल जाता है, तो इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो ऐसा ना हो, इसलिए इसे लगातार हमें चलाते हुए ही भुनना है। तो ये लो फ्लेम पर है और इसे आराम से भुनना है ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाएगा। तो यहाँ इसे हम इंटरवल में थोड़ी थोड़ी देर में इसे लगातार चलाते रहेंगे। तो इसका बिल्कुल थोड़े देर में ही, एक से दो मिनट में ही इसकी जो खुशबू है वो आना शुरू हो जाती है। और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। नए वीडियोस फटाफट देखने मिलेंगे। तो अब इसे हम भून रहे हैं अच्छे से और इसे तीन से चार मिनट हो गया है। अब इसमें ऐड किया हमने मिल्क। तो ये जो मिल्क है ये बॉइल्ड वाला मिल्क है और अभी साथ में डाल देंगे हम शक्कर। तो स्वीटनेस जो है ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखना है। तो यहाँ हमने दूध पहले थोड़ा कम डाला है क्योंकि बाद में भी अगर ज़रूरत पड़ती है तो ही दूध का इस्तेमाल करना है। तो हमें वापस यहाँ पे थोड़ा सा दूध हमने इस्तेमाल किया है। तो यहाँ मॉइस्चर है ये बहुत अच्छे से बनेगा और जो शक्कर है ये भी मेल्ट होती है। तो इसलिए हमने यहाँ पे एक चौथाई कप ही दूध डाला और अब इसमें डाल देंगे हम मिल्क पाउडर। तो यहाँ पे आप कोई भी कंपनी का मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हैं। इससे जो लड्डू का टेस्ट है ये बहुत अच्छा आता है। जैसे आप मार्केट से परचेस करके लाते हैं बिल्कुल वैसे ही टेस्ट आएगा। और अब यहाँ पे हमने इलायची का पाउडर डाला है। तो मैंने इलायची को पूरी तरीके से नहीं ग्राइंड किया है, इसमें थोड़ी सी शक्कर डाल के मैंने इसे सिर्फ दरदरा पीस लिया, क्योंकि जो इलायची के दाने होते हैं ये भी मुंह में आते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। अगर आपको पसंद नहीं आता है वैसे तो आप इसका फाइन पाउडर बनाकर भी ऐड कर सकते हैं। तो मिश्रण हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हमें लगातार दो से तीन मिनट तक वापस लो फ्लेम पर चलाना है, क्योंकि ये अच्छे से बाइंड होना चाहिए। जब तक इसकी बाइंडिंग अच्छी आएंगी नहीं तो लड्डू भी अच्छे से बनेंगे नहीं और वो ऐसे दब जाएंगे, तो ऐसा ना हो, इसलिए इसे हमें अच्छे से चलाना है। और गाढ़ा जब हो जाता है तो फ्लेम ऑफ कर लेंगे और पैन को हम नीचे उतार लेंगे।
तो यहाँ हमने पैन नीचे उतार लिया है और अभी इसे हमें पैन में ही रखकर ठंडा कर लेना है। पैन से हम नहीं उतारेंगे। अगर हमने प्लेट में निकाल लिया तो इसका मॉइस्चर वैसे ही रहेगा जिस कंडीशन में आप इसे प्लेट में निकालेंगे। पर आप इसी में ही घर रखकर इसे आप ठंडा करेंगे तो इसका जो मॉइस्चर है वो कम हो जाएगा और मिश्रण है वो अच्छे से लड्डू के लायक बन जाएगा, अच्छा गाढ़ा सा बन जाएगा। तो यहाँ बिल्कुल कम्प्लीटली ठंडा हो गया है। 10 से 15 मिनट लगे इसे ठंडा होने में और अब हम इसके लड्डू बना लेंगे। तो आप जो नींबू के आकार में मिश्रण लेना है और छोटे-छोटे से लड्डू बनाने हैं। तो यहाँ हमने हाथ के ऊपर इसे रोल कर लिया है और रोल करने के बाद में ये जो लड्डू हैं ये थोड़े से गीले से रहते हैं, इसलिए हम इसे ड्राई कोकोनट में रोल कर लेंगे। ऐसा करने से भी जो अंदर का मॉइस्चर है वो जल्दी से थोड़ा सा सख्त हो जाता है। और ये जो डेसिकेटेड कोकोनट है इसे भी हमने थोड़ा सा हल्का सा रोस्ट कर लिया था, बस इसे हमने घी में रोस्ट नहीं किया है, इसे ड्राई रोस्ट किया है। और इसे अभी हम इसमें लपेट लेंगे और इसे अभी प्लेट में लगा लेते हैं। तो इसी तरीके से बचे हुए मिश्रण के भी लड्डू हम बनाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ अब इसे प्लेट में रख देते हैं। तो यहाँ बनकर तैयार हो गए हैं। अब आप, आप इसे अपने मनचाहे तरीके से गार्निश कर सकते हैं। अगर आप इसे रेड कलर से, चेरी से या नारियल के टुकड़ों से ही करना चाहते हैं गार्निश तो वैसे कर सकते हैं। यहाँ मैंने फूड कलर का यूज़ किया है। बिल्कुल एक एक ड्रॉप हमने एक एक लड्डू पे डाल दिया है। एक एक ड्रॉप ही पूरा फैल जाता है और इसे हम गार्निश करेंगे और पिस्ता चू से। तो पिस्ता चू की जो कटिंग है वो हमने एक एक कतरन इसके ऊपर रख दी है। देखने में भी बहुत अच्छा लगता है और सर्विंग के समय भी बहुत अच्छा लगता है। तो आप मनचाहे तरीके से गार्निश कर सकते हैं। और आपको ये रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और पसंद आने पे लाइक का बटन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and thank you for watching.